नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। शरद पूर्णिमा के दिन मां लक्ष्मी का अपने घर में आमंत्रित करने का सबसे अच्छा मौका माना जाता है। ऐसा मानते हैं कि इस दिन अगर आप मां लक्ष्मी को अपने घर में स्वागत के लिए कुछ उपाय करते हैं, कुछ टोटके करते हैं, तो मां लक्ष्मी आपके घर में आती है और आपको मां लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होती है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे पांच चीज़ों का भोग लगाने से शरद पूर्णिमा के दिन मिलती है मां लक्ष्मी कृपा। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। हिंदू धर्म में आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की शरद पूर्णिमा बहुत ही खास मानी गई है। मान्यता है कि शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं में रहकर पृथ्वी के काफ़ी करीब रहता है। ऐसा कहा जाता है कि शरद पूर्णिमा पर चांद की किरणें अमृत की बूंदें बरसाती है। मां लक्ष्मी भी इस रात को धन की वर्षा करने से खुद को रोक नहीं पाती। चारों ओर बिखरी चांदनी में अमृत वर्षा होती है। मान्यता है कि दिवाली से पहले मां लक्ष्मी का स्वागत करने का यह विशेष अवसर होता है। ऐसा कहा जाता है कि इस रात को किए गए कुछ खास उपाय आपके घर में भी धन की वर्षा करवा देते हैं। शरद पूर्णिमा पर देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए शास्त्रों में कुछ उपाय बताए गए हैं, जिनको करने से देवी लक्ष्मी कृपा आपको निश्चित रूप से मिलती है। इस दिन कुछ चीज़ें हैं जिसे आपको मां लक्ष्मी को अवश्य अर्पित करना चाहिए। ये चीज़ें आपको पूर्णिमा के दिन या रात में मां लक्ष्मी को भोग के रूप में अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। इससे मां लक्ष्मी कृपा आपको अवश्य मिलती है। उसमें पहला चीज़ है मखाने का भोग। मान्यता है कि शरद पूर्णिमा के दिन मां लक्ष्मी को मखाना का भोग अर्पित करने पर देवी लक्ष्मी कृपा मिलनी शुरू हो जाती है। बतासे का भोग। दिवाली से पहले देवी लक्ष्मी शरद पूर्णिमा पर भक्तों को आशीर्वाद देने पृथ्वी पर आती है। ऐसे में माता को प्रसन्न करने के लिए उनका सबसे प्रिय फूल कमल और बतासा भी आपको जरूर ही अर्पित करना चाहिए। आपको रात के समय में कमल का फूल और बतासा मां लक्ष्मी को अवश्य ही अर्पित करना चाहिए शरद पूर्णिमा के दिन। अगर आप चाहते हैं कि मां लक्ष्मी का निवास आपके घर में हो तो निश्चित रूप से ये चीज़ आप अवश्य अर्पित करें। खीर का भोग। चावल और मखाने से बनी खीर को शरद पूर्णिमा के दिन चांद की रोशनी में रखने के बाद उसमें कुछ औषधीय गुण भी आ जाते हैं जो सेहत के नज़रिए से काफ़ी अच्छा होता है। देवी लक्ष्मी को खीर का भोग लगाने से माता जल्द प्रसन्न हो जाती है। माना जाता है कि शरद पूर्णिमा की रात में अमृत वर्षा होती है। इस रात में चावल की खीर बनाकर महीन कपड़े से ढककर उसे खुले आसमान के नीचे रख देनी चाहिए।
दूध, चावल और शक्कर तीनों ही मां लक्ष्मी को प्रिय है। अगले दिन सुबह स्नान के बाद खीर को मां लक्ष्मी के प्रसाद के रूप में परिवार के सभी सदस्यों को प्रसाद के रूप में बांट देना चाहिए। माना जाता है इस खीर को खाने से स्वास्थ्य रूपी संपदा और आरोग्य रूपी वरदान प्राप्त होता है, साथ ही आपके घर से धन की कमी भी दूर हो जाती है। इस दिन पान का चढ़ावा भी आपको अवश्य करना चाहिए। पूजा पाठ या किसी भी धार्मिक अनुष्ठान में पान सुपारी का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है, इसलिए माता लक्ष्मी को पान का भोग लगाकर भी प्रसन्न किया जा सकता है। इस दिन माता लक्ष्मी को पान के पत्ते पर अगर आप सात गुलाब की पंखुड़ियां भी अर्पित करते हैं तो ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। दही का भोग, मां लक्ष्मी को गाय के दूध से बने दही का भोग लगाएं, इसको प्रसाद के रूप में लोगों के बीच बांट दें। ऐसा करने से भी माता लक्ष्मी आपसे अवश्य प्रसन्न रहती है, आपसे खुश हो जाती है। तो ये पांच भोग आपको शरद पूर्णिमा के दिन अवश्य ही लगाना चाहिए। शरद पूर्णिमा की व्रत विधि जो है उसे भी आप चाहे तो कर सकते हैं। पूर्णिमा के दिन सुबह में इष्ट देव का आपको पूजन करना चाहिए। महालक्ष्मी का पूजन करके घी के दीपक जलाकर उस उसकी गंध पुष्प आदि से पूजा करनी चाहिए। ब्राह्मणों को खीर का भोजन कराना चाहिए, उन्हें दान दक्षिणा भी प्रदान करना चाहिए। इस दिन लक्ष्मी प्राप्ति के लिए इस व्रत को विशेष रूप से किया जाता है। इस दिन जागरण करने वाले को धन संपत्ति में वृद्धि होती है। इस रात में जो भी जागरण करके माता लक्ष्मी के मंत्र का जाप करते हैं या उनका ध्यान करते हैं तो उसके जीवन में धन की प्राप्ति निश्चित रूप से होती है। रात को चंद्रमा को अर्घ देने का भी विधान है। इस दिन आपको अर्घ देने के बाद ही भोजन करना चाहिए। मंदिर में खीर का दान करने की विधि विधान है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन चांद की चांदनी से अमृत बरसता है, इसलिए अगर आप खीर का दान भी इस दिन करते हैं मंदिर में या कहीं और तो ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। इस दिन आप अपार धन पाने के लिए एक छोटा सा उपाय भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, रात के समय मां लक्ष्मी के सामने घी का दीपक जलाएं। इसके बाद उन्हें गुलाब के फूलों की माला अर्पित करें। फिर उन्हें सफ़ेद मिठाई और सुगंध भी अर्पित करें। इसके बाद जो मंत्र मैं बता रहा हूं, इस मंत्र का कम से कम आपको ग्यारह माला जप करना है। मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसिद्ध प्रसिद्ध महालक्ष्मी नमः। आपको कभी भी धन की कमी नहीं होगी। अगर आपने इन मंत्रों का ग्यारह माला इस दिन जप कर लिया रात के समय, तो आप समझ लीजिए आपके जीवन में धन तो निश्चित रूप से आना ही आना है। मां लक्ष्मी के जन्मदिन के रूप में शरद पूर्णिमा का यह त्यौहार मनाया जाता है। इस रात को सोना नहीं होता है। शरद पूर्णिमा को रात्रि जागरण करते हुए मां लक्ष्मी का ध्यान करना चाहिए। इस रात को कोजागरा भी कहा जाता है। रात में आपको मां लक्ष्मी के ध्यान के साथ ही विष्णु सहस्त्रनाम का भी पाठ करना चाहिए। दीपावली से पहले शरद पूर्णिमा को मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए विशेष आयोजन के रूप में देखा जाता है। पूर्णिमा की सुबह स्नान करके तुलसी पर दीपक जलाएं और साथ ही सिंदूर भी चढ़ाना चाहिए। लेकिन ध्यान रखें, जो पुरुष होंगे वो सिंदूर नहीं चढ़ाएंगे, वो लाल फूल चढ़ा सकते हैं। जो महिलाएं होंगी वो सिंदूर चढ़ा सकते हैं। इसके अलावा तुलसी को सफ़ेद मिष्ठान से भोग भी लगाना चाहिए। ऐसा करने वालों पर मां लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। कहा कहते हैं तुलसी को प्रसन्न करने पर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी स्वतः ही प्रसन्न हो जाते हैं। मां लक्ष्मी का वास उस घर में माना जाता है जहां के लोग साफ सफाई और स्वच्छता से रहते हैं। दीपावली पर लोग इसी वजह से अपने घर की पुताई करवाते हैं और साफ सफाई भी करते हैं। शरद पूर्णिमा से ही आपको घर की साफ सफाई करना चाहिए और इसकी आरंभ कर देना चाहिए कम से कम। ऐसा करना बहुत ही शुभ माना जाता है और आपके घर से सभी प्रकार के ग्रह दोष भी दूर हो जाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी शरद पूर्णिमा के दिन अगर ये खास उपाय करते हैं तो उसके जीवन में भी धन की वर्षा हो सकती है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।